प्यारे बच्चों नमस्कार, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप बेटर होंगे, आपकी पढ़ाई लिखाई बेहतर ढंग से पूरे जोश जुनून का चल रहा होगा। आज हम बात कर रहे हैं time and distance में चाल में परिवर्तन कर कर किस ढंग से आपसे क्वेश्चन पूछता है, इसका बनाने का सही टेक्निक हमारे पास क्या होनी चाहिए। अतः पूरी तरह से आप इसको अंत तक देखिएगा और नोट्स भी बना लीजिएगा ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो। तो पहला बात, चाल में परिवर्तन पर आधारित क्वेश्चन यही तीन तरह का आपको मिलता है, यही तीन तरह का बनता है, ऐसा हम कह सकते हैं। पहला जो क्वेश्चन बनता है उसमें चाल में गुणात्मक परिवर्तन कर कर देगा, यानी वो कहेगा कि अपनी वास्तविक चाल का तीन बटा चार गुना चाल से चलता है तो बीस मिनट लेट हो जाता है, दो बटा पांच गुना चाल से चलता है तो ये हो जाता है, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन क्या कहेगा कि भिन्न भिन्न स्पीड से, वो कहेगा कि बयालीस की चाल से जाता है तो पंद्रह मिनट पहले पहुंच जाता है, पैंतीस चाल से जाता है तो पांच मिनट लेट पहुंचता है। तीसरा क्वेश्चन चाल में कमी या वृद्धि कर कर देगा, यानी वो कहेगा कि अपनी चाल में तीन की कमी कर देती है तो वह तीन घंटा देर पहुंचता है, और चाल में दो की वृद्धि कर देती है तो एक घंटा पहले पहुंच जाता है। क्लियर है? तो चाल में कमी वृद्धि करके दे सकता है, भिन्न भिन्न चाल से एक ही दूरी तय करने की बात कर सकता है, या फिर चाल में गुणात्मक परिवर्तन करके दे सकता है। बस यही तीन तरह का क्वेश्चन आपसे बनता है। अब बात है कि तीनों को हम बनाएं कैसे, तो एक साथ तीनों को हम बताते हैं, उसके बाद फिर अलग अलग सबको हम बता देंगे, आपको हंड्रेड परसेंट क्या हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। लेकिन अंत तक जरूर देखिएगा, कंसेप्ट पूरे तरह से समझिएगा और कॉपी में थोड़ा सा नोट्स कर लीजिएगा। यहां पे गौर करते हैं पहला क्वेश्चन को, कहता है कि कोई व्यक्ति अपनी वास्तविक चाल का तीन बटा चार गुना चाल से चलता है तो बीस मिनट लेट हो जाता है, यानी ये चाल है। तो याद रखिएगा समय हमेशा चाल का उल्टा होता है। भैया ये चाल है, ये क्या दे रखा है, एक तरह से चाल में परिवर्तन दे रखा है। तो समय क्या होगा आप ही बता दो, तो कहोगे समय होगा इसका उल्टा। अगर तीन बटा चार समय है तो समय हो जाएगा चार बटा तीन, यानी समय में परिवर्तन हो जाएगा चार बटा तीन। इसका मतलब क्या हुआ कि पहले अगर एक घंटा का समय लग रहा था तो अब उसको चार बटा तीन घंटा का समय लग रहा है नियत स्थान पे पहुंचने में। तो तुम ही बता दो यहां पे समय में अंतर कितना का हो गया, यानी कितना लेट हो गया। तो देखो अब लग रहा है चार बटा तीन घंटा का, पहले लग रहा था एक घंटा का, तो इसको घटा दो, कितना आ जाएगा एक बटा तीन। इतना क्या हो जा रहा है, वो लेट हो जा रहा है। अब वाला चाल से चलेगा तो एक बटा तीन घंटा क्या हो जाएगा, लेट हो जाएगा। लेकिन प्रश्न कहता है कि बीस मिनट लेट हो जाता है, कितना लेट हो जाता है, बीस मिनट। तो दोनों एक ही चीज न हुआ, एक बटा तीन लेट, यहां से बीस मिनट लेट। तो बताओ नियत समय क्या होगा, तो तुम कह दोगे भैया कि ये बीस में एक बटा तीन का उल्टा तीन बटा एक से गुना कर दो ना, यानी वास्तविक समय हो जाएगा साठ मिनट। क्लियर है दोस्त? अगर नहीं समझ में आया तो टेंशन मत लीजिएगा, लेकिन नोट्स जरूर बना लीजिएगा, आगे और कराएंगे आपको हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा। तो चाल में गुणात्मक परिवर्तन करके देगा तो बनाना बहुत आसान है, चाल का उल्टा कर दीजिएगा समय निकल जाएगा, है ना, अंतर निकाल दीजिएगा, एक एक घटा दीजिएगा तो अंतर निकल जाएगा। कितना आ गया, एक बटा तीन लेट, वहां से बीस मिनट लेट, उल्टा गुना करिए वास्तविक समय।
अब यहां पे ध्यान दो, मैंने वास्तव में किया क्या, तो यहां से मैंने देखा कि एक बटा तीन लेट हो रहा है, यहां से मैंने देखा कि बीस मिनट लेट हो रहा है, यानी हमने कहा कि एक बटा तीन का वैल्यू दे रखा है बीस मिनट, यानी कि एक का वैल्यू क्या हो जाएगा, तो कह देंगे साठ मिनट। आइए बात समझ में, यही तो आपने किया है साठ मिनट, क्लियर है, यानी वास्तव में एक क्रिया की आप, कोई बात नहीं। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। दूसरा क्वेश्चन, अगर भिन्न भिन्न चाल से, जैसे कहा कि बयालीस की चाल से जाता है तो वह पंद्रह मिनट पहले पहुंच जाता है, और अगर वो पैंतीस की चाल से जाता है तो पांच मिनट देर से पहुंचता है। तो राम के घर से बैंक की दूरी क्या है, ये दूरी आपसे यहां पे भाई पूछ रखा है, ठीक है, दूरी निकालना है। तो कभी भी ऐसा डिफरेंट स्पीड रहे, भिन्न भिन्न चाल दिया हुआ रहे तो कुछ नहीं करिएगा, दोनों चाल का गुणनफल, ये दोनों चाल का गुणनफल यानी बयालीस गुना पैंतीस, बयालीस गुना पैंतीस, क्लियर है। क्या मैंने किया, दोनों चाल का गुणनफल यानी बयालीस गुना पैंतीस, अब बटा में यही चाल का अंतर, तो बयालीस में से पैंतीस गया, कितना आ गया भैया, सात आ गया। बात समझ में, नोट कर लीजिएगा, फॉर्मूला के रूप में नोट करना है तो अब पांच बार बनाइएगा तो कंठस्थ याद भी हो जाएगा, ठीक है। तो चाल का गुणनफल बयालीस गुना पैंतीस बटा ए दोनों का अंतर, अब गुना में क्या डालिएगा, समय का अंतर, ठीक है। तो अंतर का मतलब यहां पे कहा पंद्रह मिनट पहले, पंद्रह मिनट पहले, और यहां पे कहता है पांच मिनट लेट, तो अंतर जोड़ के निकालेंगे, ठीक है। एक पहले और एक लेट रहेगा तो अंतर जोड़ के, लेकिन दोनों पहले या दोनों लेट तो अंतर घटा के, ये आप जानते होंगे, ठीक है। तो यहां पे पंद्रह मिनट पहले पहुंच रहा है और ये पांच मिनट लेट पहुंच रहा है, अतः अंतर हो जाएगा पंद्रह पांच बीस, जोड़ के निकालेंगे कितना का, तो कहिएगा बीस मिनट का अंतर कितना का हो जाएगा भाई, बीस मिनट का। लेकिन ये चाल था किलोमीटर प्रति घंटा में, और समय क्या मिनट में लोगे, नहीं भैया, है ना। ये बीस मिनट को क्या करोगे कि इसको भी घंटा में बदल लोगे, तो घंटा में बदलने के लिए क्या करेंगे, साठ से भागा दे देंगे। अब इसको काट दीजिए, आपका आंसर भाई लोग आ जाएगा, यानी बीस तिया का साठ तीन बार में कट जाएगा, और ये दोनों को एक साथ सत्या इक्कीस दूनी बयालीस काट दोगे, यानी आपका आ जाएगा सत्तर किलोमीटर। दूरी कितना है भैया, सत्तर किलोमीटर, ठीक है। घर से बैंक की दूरी सत्तर किलोमीटर। ये नियम आप याद कर लेंगे। मतलब यहां पे आगे देखो अगला क्वेश्चन, अब यहां पे तीसरा नंबर का, यदि चाल में कमी या वृद्धि कर कर अगर आपसे क्वेश्चन पूछे तो फिर हम कैसे बनाएंगे, तो गौर करिए। यहां पे कहता है एक मनुष्य अपने वास्तविक चाल में तीन किलोमीटर प्रति घंटा की कमी कर देता है तो वह तीन घंटा देर से पहुंचता है, लेकिन जब चाल में दो किलोमीटर प्रति घंटा का वृद्धि कर देता है तो एक घंटा पहले पहुंच जाता है। क्लियर है भाई? अब इसको कैसे बनाओगे, तो कुछ नहीं करो, ऐसा क्वेश्चन रहे चाल में कमी या वृद्धि करके दे तो सबसे पहले चाल में कितना का कमी या वृद्धि हुआ उसका गुणनफल लेना है। आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, है ना। उसका चाल अगर निकालना हो तो क्या करोगे, ध्यान से समझ लो। सबसे पहले क्या करोगे, इसका गुणनफल कर लोगे, चाल में कमी का गुणनफल, कमी या वृद्धि का गुणनफल, यानी तीन गुना दो, तीन गुना दो। क्लियर है भैया? यहां पे भी चाल का गुणनफल लेते थे, लेकिन यहां पे चाल में कमी या वृद्धि रहेगा तो उसका क्या ले लेंगे, गुणनफल। लेकिन नीचे चाल में कमी और समय में जो कमी वृद्धि होता है, है ना, एक दूसरा से गुना करके अंतर निकालोगे। यानी हम ये कहना चाह रहे हैं, यहां पे ध्यान से समझिएगा, तीन की चाल से जाता है तो एक घंटा ये देर पहुंचता है, दो की चाल से जाता है तो एक घंटा ये पहले पहुंच जाता है। तो ए वाला से, ए वाला से इसमें गुना आपको कर लेना है, और ये, ए वाला चाल से, ए वाला चाल से ए वाला में, एककर वाला में, नहीं समझ में आया, एककर चाल में कमी से ई वाला में और ई वाला से ई वाला में, माने एक दूसरा में गुना करके अंतर निकाल देना है। तो गौर से देखो, है ना, यहाँ पे क्या आवेगा, तीन गुना एक तीन, और यहाँ पे आवेगा तीन दूनी छह, कितना आ जाएगा छह, और यहाँ पे तीन गुना एक कितना आ जाएगा तीन, इसका अंतर ले लेना है, कितना आ जाएगा तीन, छह में से तीन गया तीन, तीन कहाँ डालेंगे, नीचे डालेंगे। क्लियर है? नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, एक बार और आपको हम समझा देते हैं। यहां पे ध्यान दीजिएगा, ये वाला थोड़ा सा हल्का सा समझ लीजिए। यहां पे कह रहा है कि तीन किलोमीटर प्रति घंटा का वृद्धि, सॉरी कमी कर देता है, कमी कर देता है तो वह तीन घंटा लेट पहुंचता है, तीन घंटा लेट पहुंचता है, ये कह रहा है ना। और यदि चाल में दो किलोमीटर प्रति घंटा का, दो किलोमीटर प्रति घंटा का वृद्धि कर देता है तो एक घंटा पहले पहुंच जाता है। तो ये जो चाल में अंतर लीजिएगा, तिरछे गुना का अंतर लीजिएगा, ठीक है, तिरछे गुना का अंतर, यानी कि तीन दूनी छह माइनस तीन यानी कि तीन। क्लियर है? नहीं आया समझ में तब भी कोई बात नहीं, आगे और हम क्लियर करेंगे। यहां पे वही समय का अंतर होगा जो यहां पर लिए थे। यहां पे कहा कि तीन घंटा देर हो जाता है और यहां पे कहा एक घंटा पहले पहुंच जाता है, तो अंतर कितना हो गया, चार घंटा का। बस यही आपका चाल हो जाएगा। हल कर दीजिए, आपका आंसर भैया आ जाएगा। तीन से तीन कट गया, चार दूनी आठ किलोमीटर प्रति घंटा। यहां पे आपसे चाल पूछ रहा है तो ये हो जाएगा, ठीक है। और यहां पे दूरी निकलता है, हमेशा इसमें दूरी ही पूछेगा, क्यों? अरे क्योंकि चाल दिया हुआ है, चाल दिया हुआ है, ठीक है। और यहां पे चाल में कमी दिया हुआ था और वृद्धि दिया हुआ था, अतः रियल चाल निकल गया आठ। इसका मतलब हुआ कि पहले वो पांच की स्पीड से जाता था तो तीन घंटा देर पहुंचता था, दूसरा में दस की स्पीड से जा रहा है तो एक घंटा पहले पहुंच गया। ये वाला क्वेश्चन बन जाएगा फिर। क्लियर है? नहीं समझ में आया पहले इसको आप नोट कर लीजिए, उसके बाद बारी बारी से सारे क्वेश्चन को देखते हैं। यहां पर देखो, पहला क्वेश्चन कहता है एक व्यक्ति अपनी चाल का तीन बटा चार भाग से चलने पर वह दो घंटा अधिक समय लेता है, तो सामान्य गति से दूरी तय करने में लिया गया समय क्या होगा, यानी कि वास्तविक समय क्या होगा। तो क्या करोगे, तीन बटा चार का उल्टा है ना, चार बटा तीन, ये क्या हो जाएगा भैया आपका रियल समय हो जाएगा। अंतर निकालो कितना हो गया, एक बटा तीन, ऐसे एक बटा तीन लेट, ऐसे कह रहा है दो घंटा लेट, यानी कि रियल टाइम क्या लगा होगा, तो दो में उल्टा गुना कर दोगे, तीन बटा एक, यानी कि छह घंटा का। ठीक है, यहाँ पे घंटा में था, उत्तर आपका घंटा में निकला। क्लियर है भाई। आगे देखो अगला क्वेश्चन, यानी कि ये वाला। अगर ये क्वेश्चन की बात करें तो ये कहता है कि चार की स्पीड से जाता है तो नौ मिनट लेट हो जाता है, और पांच की स्पीड से जाता है तो नौ मिनट जल्दी पहुंच जाता है। तो घर से पाठशाला की दूरी क्या है, ठीक है भैया, दूरी क्या है, है ना, ए वाला क्वेश्चन। तो क्या करोगे, चाल में गुणनफल यानी कि चार गुना पांच बटा चाल का अंतर, चार पांच का अंतर कितना हो जाएगा भैया एक, और गुना समय का अंतर। तो पहला स्थिति में यहां पे गौर करोगे तो नौ मिनट लेट हो रहा है, दूसरा स्थिति में देखोगे तो नौ मिनट जल्दी पहुंच रहा है, तो अंतर कितना होगा, तो नौ अनो अट्ठारह मिनट का, अट्ठारह मिनट का, अट्ठारह मिनट का चाल है किलोमीटर प्रति घंटा में, ये अट्ठारह मिनट आ रहा है, अतः बटा साठ करके इसको घंटा में बदल लेना। अब इसको हल कर दीजिए, आपका उत्तर आ जाएगा। ठीक है भाई, तो कहोगे छह अट्ठारह और बीस तिया साठ, नहीं छह से कट रहा है तो दस का साठ। क्लियर है भाई, दस का साठ, छह तिया अठारह, ये भी काट दो, पांच दूना का दस, दो दूना का चार, यानी छह किलोमीटर। दूरी क्या होगा, छह किलोमीटर, यानी कि डी ऑप्शन आपका सही होगा। अगर नहीं समझ में आया तो कोई बात नहीं, तीसरा टाइप का क्वेश्चन को देखते हैं, यहाँ पे गौर करिएगा, थोड़ा सा इसमें गौर करना है आपको, बढ़िया से फिर से बता देते हैं। कहता है यहाँ पे कि एक व्यक्ति कुछ समय में कुछ दूरी चलता है, यदि वह तीन किलोमीटर प्रति घंटा तेज चलता है, यानी कि मोर अधिक अधिक चाल से, यानी कहता है कि तीन किलोमीटर प्रति घंटा तेज चलता है तो वो निर्धारित समय से एक घंटा कम समय लेता है। एक घंटा क्या लेता है भैया, तो कहोगे कम समय लेता है। और यदि वह दो किलोमीटर प्रति घंटा धीमा चलता है, यानी कि चाल में कमी कितना करता है, दो किलोमीटर प्रति घंटा की कमी कर देता है, तो वह एक घंटा अधिक समय लेता है, यानी एक घंटा का अधिक समय लेता है। ठीक है, तो मैंने बोला ऐसा स्थिति में अगर आपको चाल निकालना है तो बहुत भैया आसान होता है चाल निकालना। क्या बोले थे कि जो चाल में कमी है, है ना, उसका गुणनफल। तो यहाँ पे तीन की कमी, यहाँ पे दो की कमी, तो चाल में गुणनफल हो गया तीन गुना दो। अब बटा अंतर, किसका अंतर, तो ये वाला चाल से दूसरका में समय का गुना, ये वाला चाल से पहलका में समय का गुना का अंतर। जैसे ये वाला चाल से एकड़ समय में गुना एकड़ में, ये वाला चाल से एकड़ में, तीर से गुना का अंतर भी कर सकते हैं। तो तीन में से दो गया, अंतर कितना हो गया भैया एक। क्लियर है। और यहाँ पे देना है क्या, समय का अंतर। समय का अंतर देख लो, तो यहाँ पे हो रहा है एक घंटा कम और यहाँ पे ले रहा है एक घंटा अधिक, तो अंतर जोड़ के निकालेंगे यानी कि दो घंटा का। चूंकि ये समय दो घंटा में तो है ही, ठीक है, यहाँ पे घंटा मिनट बदलने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये अंतर निकालोगे, यहाँ पे देखो अगर दोनों घंटा है तो अंतर घंटा में ही निकलेगा, मिनट में दिया हुआ रहता तो ये अंतर भी मिनट में निकलता, यहां भी मिनट में आप ले रहा था, कोई फर्क यहां नहीं पड़ेगा। तो ये हो जाएगा आपका चार तिया बारह किलोमीटर प्रति घंटा। क्लियर है भाई? ये क्या निकला है आपका? चाल निकला। ध्यान रहे, ये क्या निकला आपका? चाल निकला। लेकिन प्रश्न में आपसे क्या पूछा गया है? तो कहिएगा प्रश्न में हमसे दूरी पूछा गया है, ठीक है। तो हमको दूरी निकालना होगा, नहीं हमको क्या निकालना है भैया? दूरी निकालना है। तो दूरी निकालना अभी बताया पहला क्वेश्चन में, ये वाला में नहीं, ये वाला क्वेश्चन में, इसी के आधार पर इसका दूरी निकाल दो। कैसे निकालोगे? तो देखो बारह इसका वास्तविक चाल हुआ। पहला स्थिति में कहा कि तीन किलोमीटर तेज चलता है, यानी कि बारह ना चल के बारह तीन पंद्रह की चाल से चलता है, तो वह एक घंटा कम समय लेता है, तथा दो किलोमीटर प्रति घंटा धीमा चलता है, यानी दूसरी स्थिति में बारह की चाल से ना चलकर बारह में से दो धीमा, यानी कि दस की चाल से जाता है, तो वह एक घंटा अधिक लेता है। एक क्वेश्चन हो गया। तो दूरी क्या होगा? तो पहल का चाल पंद्रह, दूसरा का चाल दस, तो पंद्रह गुना दस बटा चाल का अंतर हो गया पांच और गुना समय का अंतर, यहाँ पे एक घंटा कम और यहाँ पे एक घंटा अधिक, तो अंतर हो गया एक एक दो घंटा का, है ना। घंटा में ही अंतर है, अतः इसको मिनट में ए, घंटा में ही अंतर यह है, अतः इसको हमको कुछ चेंजिंग करने की आवश्यकता नहीं है। मिनट में होता था तब इसको चेंज करके घंटा में बदल लेते थे। अब इसको काट दीजिए तो कहिएगा पांच तिया का पंद्रह, है ना, तीस दूनी साठ किलोमीटर। दूरी क्या होगा भैया? साठ किलोमीटर, यानी ये वाला उत्तर होगा। तो ये जो तीसरा टाइप का क्वेश्चन है इसको बारीकी से एक बार और आप देख लीजिएगा। इसमें कभी चाल पूछता है, कभी दूरी पूछता है, क्योंकि इसमें चाल भी नहीं दिया हुआ है, चाल में कमी दिया हुआ है, इसलिए चाल भी पूछता है और दूरी भी। दूरी वाला क्वेश्चन है ना, यहाँ पे देखो भिन्न भिन्न चाल से चलेगा तो इसमें हमेशा दूरी ही पूछेगा, ठीक है। तो इसके आधार पे यहां पे आप दूरी निकाल लोगे। हमें लगता है ये बात आपको समझ आ गया होगा, नहीं आया तो कोई बात नहीं। आगे यहां पे तीनों क्वेश्चन जो आपको रेलवे में पूछा गया है, पहला, दूसरा, तीसरा, तीनों टाइप का क्वेश्चन मैं यहां पे दिया हूं, है ना। इसको आप खुद बनाकर, है ना, होमवर्क के रूप में कमेंट्स बॉक्स में इस तीनों का आंसर आप दीजिएगा, ठीक है। सभी विद्यार्थी देंगे। अगर समझ में आ गया तो ठीक है, नहीं आया तो एक बार और वीडियो को देख लीजिएगा। और किन्हीं को मेरा pdf चाहिए, है ना, या कोई भी न्यूज हम देते हैं अपने टेलीग्राम चैनल KTC classes by Kapildeo sir पर, अतः इसको जरूर Join कर लीजिएगा, ठीक है। सारे विद्यार्थी इसको Join कर लीजिएगा। और मेरा लाइव क्लास जो चलता है मेरा नया Youtube Channel KTC 2.0 पर, KTC 2.0 पर चलता है, तो लाइव क्लास के लिए इसको आप नए चैनल को मेरा सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में जरूर बताइएगा। हमें दीजिए विदा, मिलते हैं इसके आगे की कहानी के साथ कल। जब तक खुश रहिए, मगन रहिए। Okay, bye bye.